अगर मैं आपसे सवाल पूछूँ कि एक मिडिल क्लास प्रोफेसर की जिंदिकी भर की कमाई कितनी हो सकती तो आप लोग क्या कहेंगे? 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख या 1 करोड इस से जादा तो आप भी नहीं सोच रहे होगे लेकिन मुंबई के जमनालाल बजाज इंस्टिूट में एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है शिवानन्द मान केकर और उनकी कुल संपत्ती सुनके आप लोग हैरान रहे जाओगे उनकी कुल संपत्ती है 1000 करोड जी हां गाईज और ये 1000 करोड की संपत्ती उन्होंने बनाई है अपनी थोड़ी सी सैलरी को सूजबूच से इन्वेस्ट करके शेर मार्केट में मल्टी वैगर शेर को चूज़ करने में ये एक्सपर्ट हैं और इसी वज़े से उन्हें जीनियस टोप पिकर का जाता है और किसी मिडर क्लास आदमी के लिए ये किसी इंस्परेशन से कम नहीं है उन्हें में शुरू में असान लगते हैं लेकिन उनके जवाब सिर गुमा देते हैं उन्हें में से एक सवाल है कि आप असी में से 8 कितनी बार घटा सकते हो सवाल को ध्यान से सुनेगा असी में से 8 आप कितनी बार घटा सकते हो ये सवाल था और अगर आपका जवाब भी 10 है तो आप भी गलत है Actually, जादातर लोग इसका जवाब 10 देते हैं लिकिन इसका सही जवाब है 1 Actually, अगर आप 80 में से एक बार 8 घटा दोगे तो आएगा 72 अब अगली बार 8 आपको 72 से घटाना है 80 से नहीं इसलिए 80 में से 8 आप एक ही बार घटा सकते हो तिबतियों की कहावत सुनिए तिबतियों के नुसार अगर आपको healthy और long life चाहिए तो उसके लिए आपको दिन भर में जितनी जरुरत हो उसका सिर्फ आदा ही खाना चाहिए खाना खाने के बाद आपको दुगना यनि की double घूमना चाहिए पूरे दिन भर में तीन गुना हसना चाहिए और हमेशा खुश रहना चाहिए और सबसे important दुनिया में हर किसी से अंदिनत प्यार करना चाहिए अगर आप ये सारे काम करते हो तो आप हमेशा खुश रहोगे और लंबा जीवन जी होगे आपको तिब्वतियों की कहावत कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा